यहां पर हम देखेंगे MP में forest based industry और यहां पर हम देखेंगे कि यह outline map है नीमर्च, मंद्सौर, रतलाम, उजैन आपको यह पूरा map यहां पर outline map याद होगा सागर वो पाल इदर सागर यहां पर हम forest based industry देखते हैं अगर मैं इसी line को extend करूँ और यहां पर एक f draw करने कुश्य करूँ मैंने पूरे MP को तीन parts में बढ़ दिया है यह वाला जो part है वो dense forest का है यह medium और यह low density, dense, least forest region तो यहां पर इस map को हमें इसे तरह कर देखते हैं dense forest region में जो important है वो है खंडवा में नेपा नगर newsprint के लिए जो यहां पर paper होता है paper का production होता है 1956 में यह industry develop हुई तो यहां पर यह newspaper के लिए paper का production होता है और यह national important है अकर हम यहां पर देखें तो यह इसके लिए चांदीपुर thermal power plant भी इसको electricity देता है देवास में note print, note print की factories develop है शहडोल अमलाई में oriental paper meal, important शहडोल and timber industry चिंदवाडा मांडला, timber industry चिंदवाडा और मांडला में developed है अगर हम इस area में देखें medium forest region तो तैंदुपत्ता based BD industry यहां पर सागर, कटनी, दमो, सतना and जवलपुर यह developed है और यह जो है तैंदुपत्ता based BD industry इसमें tribal लोग included रहते हैं यहां पर मैं draw करूँ अगर तो सागर, कटनी, दमो भी यही है सतना उपर, जवलपुर हम यहां पर मार्क कर देते हैं और इस कौरण पर सतना है अगर हम least forest region को देखें क्योंकि यहां पर rainfall भी कम है, तो forest area भी कम है तो शिपरी में कट्था इंडस्ट्री, खेरवार, प्राइब, इसमें involved रहती है यहां पर आप दियान देख सकते हैं forest based industry, dense forest region में bamboo, टीक, यह heavy rosewood, साल बहुत important है, इससे railway के track बनते थे पहले, लाक यह important industry है, dense forest की और medium forest region, तेंदुपत्ता, खेर, सागोन, लीष्ट में, शिपरी में, बामोर में, कथा इंडस्ट्री जो डवलप्ट है, इससे बेडी बनती है